और अब बढ़ते हैं आगे और सर्दी और कोहरे का डबल अटैक आपको बताते हैं। साल का आखिरी महीना चल रहा, ठंड अपने पूरे शबाब पर है। जगह जगह ठंड और कोहरे का डबल अटैक देखा जा रहा है। आपको ये दिखाते हैं एक साथ कानपुर, अलीगढ़, वाराणसी, मुरादाबाद की तस्वीरें, जहां ठंड पूरी तरीके से प्रचंड पर है। तो ये तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर लोग जो है ठिठुर रहे हैं, आलाप का सहारा ले रहे हैं और कुछ इसी तरीके से लोगों को उस ठंड में फिलहाल समय गुजारना पड़ रहा है। हालांकि प्रशासन की तरफ से कहा गया है कि पूरी तरीके से इंतजाम जो है वो माकूल किए जाए ताकि लोगों को ठंड से जूझना ना पड़े और इसीलिए अब कुछ इसी तरीके से लोग आलाप का सहारा ले रहे हैं। तो आपको ये भी बता दें कि ये हमने अलग अलग तस्वीरें आपको दिखाई, लेकिन नोएडा और ग्रेटर नोएडा में तापमान में गिरावट के साथ साथ यहाँ भी कोहरे का कहर देखने को मिल रहा है। कोहरे के कारण गाड़ियों की रफ्तार पर ब्रेक लगी है। विजिबिलिटी कम होने के कारण गाड़ी चलाने में भी काफी परेशानी हो रही है। तो कोहरे के कारण रफ्तार पर ब्रेक लग चुकी है। कोहरे की चादर से पूरा शहर लिपटा हुआ नजर आ रहा है। तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। ग्रेटर नोएडा की ये तस्वीरें हैं। नोएडा ग्रेटर नोएडा की अगर बात की जाए, तापमान काफी नीचे गिर चुका है। हम आपको तापमान का क्या हाल है वो भी दिखा रहा है। वाराणसी में 14 डिग्री सेल्सियस ये पहुंच चुका है, जबकि प्रयागराज में 13 है।
ठंड का जो कहर है वो देखने को मिल रहा है और तापमान जो है वो लगातार डाउन जा रहा है। इस वक्त हम लोग मौजूद हैं ग्रेटर नोएडा के NH 91 पर। सबसे पहले तो मैं आपको तस्वीरों के माध्यम से ये दिखाना चाहूंगा कि किस तरीके से विजिबिलिटी बिल्कुल लो है और ठंड की अगर बात करें तो ठंड जो है वो इस समय बिल्कुल चरम पर है। लोग बाग जो है वो अलाप का प्रयोग कर रहे हैं क्योंकि जो ठंड है वो इस कदर बढ़ रही है कि जो तापमान है वो लगातार गिर रहा है। और बात करें अगर हम फॉग की तो वो लगातार। मेरे साथ में कुछ लोग मौजूद हैं, मैं उनसे बातचीत करूंगा। कैसी ठंड देखने को मिल रही है?
और बहुत ठंड है। बाइक चलाने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है।
बहुत ठंड है, बाइक चलाने में प्रॉब्लम हो रही है। विजिबिलिटी कैसी है?
बहुत ज़्यादा।
और भी कुछ लोग हैं, मैं उनसे बातचीत करूंगा। कैसी ठंड महसूस कर रहे हैं?
ऐसा ठंड एकदम बहुत अच्छी पड़ रही है, अच्छे से खूब कोहरा पड़ रहा है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, सब कुछ और कोहरा ही कोहरा है यहाँ पे अभी इस टाइम।
अच्छा, ऐसी ठंड में मतलब वाहन चलाने को लेकर क्या कहना चाहिए?
जी नहीं चलाना चाहिए, खासकर कार और बाइक नहीं चलनी चाहिए, सेफ्टी के साथ में चले, इंडिकेटर चल लगा के चले, वो सबसे बेस्ट है।
कैसी ठंड महसूस कर रहे हैं?
ठंड बहुत हो रही है इस टाइम, मामला ज़्यादा क्या।
जो ठंड है वो बहुत ही ज्यादा है। लोग बाग अलाप जो है उसको चला रहे हैं और जो हाईवेज हैं उसमें जो वाहन की गति है वो लगातार जो है वो धीमी पड़ रही है क्योंकि जिस तरीके से फॉग अपना रूप ले रहा है तो जो विजिबिलिटी अगर बात करें तो विजिबिलिटी बिल्कुल लो देखने को मिल रही है। ग्रेटर नोएडा से प्रणव भारद्वाज, जी मीडिया।
तो झांसी की बात की जाए, जहां तापमान में गिरावट के साथ बढ़ते कोहरे को लेकर जिला प्रशासन और नगर निगम की टीम सक्रिय हो गई है। रैन बसेरों में केयरटेकर को भी तैनात किया गया है। खुले में सो रहे लोगों को रैन बसेरों में भिजवाया जा रहा है। जगह जगह अलाव का भी इंतजाम किया गया है। वहीं कोहरे के कारण हाईवे पर भी रफ्तार में ब्रेक लगी है। प्रयागराज में कोहरे और ठंड का डबल अटैक है। कोहरा लोगों की मुश्किलों को बढ़ा रहा है। तो प्रयागराज में भी सर्दी का सितम जो है वो जारी है और सर्दी के साथ साथ कोहरे की जो मार पड़ रही है वो लोगों के लिए दिक्कत कर रही है। दिल्ली एनसीआर की बात करें तो यहां पर भी कोहरे और ठंड की चादर ने सुबह सवेरे गाड़ियों की रफ्तार पर ब्रेक लगा दी है। प्रशासन की ओर से जगह जगह अलाव की व्यवस्था की जा रही है। तो ये आपको बता दें, क्योंकि पहाड़ों पर बर्फबारी हो रही है तो जाहिर है मैदानी इलाकों में शीतलहर चलेगी। शीतलहर के साथ साथ कोहरा बढ़ रहा है। तो ये आपको बता दें, कुछ इसी तरीके से वाहन जो है वो रेंगते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि काफी ज्यादा कोहरे की स्थिति जो है वो देखने को मिल रही है। लोग अलाव जला रहे हैं, अलाव के सहारे खुद को गर्म रखे हुए हैं, गर्म कपड़े पहन रहे हैं। और ये डबल अटैक इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि कोहरे की वजह से कई जगह हादसे भी देखने को मिल रहे हैं। सड़कों पर जो वाहन निकल रहे हैं, कोहरे की वजह से विजिबिलिटी कम है और विजिबिलिटी कम होने की वजह से कई हादसे जो हैं वो देखने को मिल रहे हैं, जिसमें कई लोगों की जान भी जा रही है। और इसीलिए लोगों को थोड़ा सावधान रहने की भी जरूरत है। खुद को सुरक्षित रखें, सेफ रखें, जरूरत ना हो तो ना निकलें। तो अब आपको गोरखपुर की तस्वीरें भी दिखा देते हैं। गोरखपुर में भी विजिबिलिटी का कुछ यही हाल है। विजिबिलिटी कम होने से लोगों की काफी परेशानियां जो है वो बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। सड़क किनारे लोग ठंड से बचने के लिए अलाव का सहारा ले रहे हैं। तो गोरखपुर में भी कमोबेश स्थिति कुछ इसी तरीके की नजर आ रही है, जहां पर लोगों के लिए काफी दिक्कतें इस वक्त देखने को मिल रही है। लोग जो है वो कोहरे से परेशान है, ठंड से भी थोड़े से परेशान नजर आ रहे हैं। हालांकि ठंड से वो अलाव का सहारा लेकर खुद को गर्म किए हुए हैं, लेकिन कोहरे की मार जो है वो काफी ज्यादा परेशान करती हुई नजर आ रही है। और हमारे साथ इस वक्त तमाम सहयोगी अलग अलग जगह से जुड़ चुके हैं, उनका हम सीधे रुख कर लेते हैं। बलिया से मनोज हमारे साथ है। सबसे पहले मनोज के पास चलते हैं। मनोज, क्या तस्वीर है बलिया की, किस तरीके का नजारा देखने को मिल रहा है, कितनी ठंड और कोहरा यहाँ पर?
जी बेशक हम आपको बता दें कि सूरज की तपिश पर अब कहीं ना कहीं जो कोहरे की चादर है वो भारी पड़ रही है। और इस समय हम बलिया के चौक इलाके में हैं और आप देखिए कि ये सूरज निकला हुआ है, इसके बावजूद जो है वो धुंध जो है साफ नजर आ रही है। और लिहाजा जो लोग हैं वो भी यहाँ पर देखिए ये योगा कर रहे हैं। सुबह सुबह हम उनसे बात करते हैं। सर, ठंड कितनी है?
ठंड पहले से थोड़ा कुछ बढ़ा हुआ है।
अच्छा, कुहासा भी बढ़ा है।
कुहासा कल से स्टार्ट हुआ है, लेकिन लगता है कि अब कुहासा पड़ेगा और ठंड बढ़ेगा।
अच्छा जी, कुहासा पड़ेगा और ठंड पड़ेगा। और भी बहुत सारे लोग हैं हमारे साथ। जी, ठंड पड़ रही है? अच्छा, हल्का फुल्का कुहासा शुरू हो गया है, कुहासा शुरू हो गया है। जी, आप हमारे पीछे देखिए कि जहां एक तरफ कुहासा पड़ रहा है, ठंड पड़ रहा है, वाहनों को चलने में दिक्कत हो रही है, वहीं बच्चे जो है वो ठंड का मजा ले रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारे बच्चे आपको दिखाई दे रहे हैं जो कि बैडमिंटन खेल रहे हैं। उन बच्चों से हम बात करते हैं। बेटा, आज आप लोग बैडमिंटन खेल रहे हैं, ठंड लग रही है? अच्छा, तो पूरे कपड़े आप लोग पहन के बाहर निकल रहे हैं, अच्छा लग रहा है? अच्छा, तो ये कुछ और बच्चे हैं। बेटा, क्या कहेंगे आप लोग, क्या कहेंगे? ठंड पड़ रही है? तो ठंड नहीं पड़ रही, अच्छा लग रहा है आपको? तो आप चाहते हो कि ठंड और ज्यादा पड़े?
चलिए ठीक है मनोज, ये भी बहुत अच्छा है एक तरीका खुद को फिट रखने का भी और गर्म रखने का भी। अलाव के अलावा कुछ इस तरीके से भी लोग अपने आप को गर्म रह सकते हैं खेल के, जैसे कि ये बच्चे रख रहे हैं। लौटूंगी आपके पास, झांसी भी चलते हैं, अब्दुल सत्तार भी हमारे साथ इस वक्त बने हुए हैं। अब्दुल सत्तार, झांसी का कितना टेम्परेचर इस वक्त दर्ज किया गया और यहाँ पर क्या प्रशासन की व्यवस्थाएं देखने को नजर आ रही हैं?
देखिए, दिन प्रतिदिन ठंड कोहरा बढ़ता जा रहा है, पारा गिरता जा रहा है। आप देख सकते हैं इस वक्त हम आपको दिखाएं इस सीपरी बाजार में खड़े हैं, यहाँ देख धुंध पूरी दिखाई दे रही है। और साथ में आपको बता दें कि 100 मीटर की दूरी पे लोगों ने दिखाई जो वाहन आ रहे हैं वो लाइट जला के निकल रहे हैं ताकि कहीं कोई अनहोनी ना हो। उसके अलावा सड़क किनारे लोग हैं तंबू बना के रह रहे हैं, वो देख से आग के सहारे हैं। और दूसरी तरफ आपको बता दें कुछ लोग ऐसे भी जहाँ पर जिला प्रशासन दावा कर रहा है कि अलाव की व्यवस्था की गई है, लेकिन जुगाड़ का इकट्ठा करके कचरा जला रहे हैं, जिससे आग की <clears throat> में सहारे बैठे रहे और ठंड से बचे। ठंड से बात करते हैं, ठंड कैसी है? और भैया आप बताइए ठंड कैसी है सर?
ठंड बहुत ज्यादा है, मतलब है।
तो आप लोग किस तरीके से आप बैठे हैं, क्या इंतजाम किया?
सर्दी के मतलब लकड़ी पकड़ी जला रहे हैं, मतलब बहुत जाड़ा है। कचरा ठंड के बचने के लिए मतलब ये कारण है।
जी और भी लोग बैठे हैं, इनसे पूछते हैं। ये बताइए, ये ठंड है, आप टोपा भी लगाए हुए हैं, ठंड कैसी है, कैसे में कैसे निकले आप?
ठंड है, काफी ठंड है, काफी ठंड है, बहुत काफी ठंड है। इस वजह से इस आग के सामने खड़े हुए हैं।
देखिए, तमाम जो लोग हैं वो कह रहे हैं ठंड ज्यादा है, इसलिए हम लोग आग के सहारे बैठे हुए हैं और अपने आप को गर्मी।
बिल्कुल जाहिर तौर पर अब्दुल सत्तार, ठंड है और ठंड से बचने के लिए तमाम उपाय जो लोगों से हो पा रहे हैं वो करते हुए लोग नजर भी आ रहे हैं। सैयद आमिर का भी रुख कर लेते हैं रामपुर से। सैयद आमिर, रामपुर की क्या स्थिति है? रामपुर में क्या टेम्परेचर अभी दर्ज किया गया है और क्या व्यवस्थाएं भी नजर आ रही हैं आपको?
देखिए, अगर हम रामपुर की बात करें तो रामपुर में जो मिनिमम टेम्परेचर है वो 7 डिग्री है और यहाँ पर अधिकतम टेम्परेचर जो है वो 23 डिग्री है। लेकिन ठंड जो है धीरे-धीरे यहाँ पर बढ़ती जा रही है। सर्दी का सितम जो है धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है। रेन बसेरे भी यहाँ पर जो है चालू हो गए हैं। हमारे साथ कुछ लोग भी मौजूद हैं। ये बताइए भाई साहब, सर्दी पिछली बार के मुकाबले इस बार कैसी
अभी तो शुरुआत है जी, सही अच्छी सर्विस शुरू हो गई है।
है? ठीक से शुरू हो गई, आपने गर्म कपड़े पहन रखे हैं, तो पहले के मुकाबले इस बार क्या फर्क दिख रहा है?
जी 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 जी। पहले के बाद तो अभी तो सही है, अभी ज्यादा तो नहीं है, पिछले साल से तो कम है।
पिछले साल से कम है, तो रामपुर में पिछले साल से कम है। और भी यहाँ पर हमारे साथ लोग हैं, ये बताइए कि इस बार रामपुर में सर्दी कैसी लग रही है आपको?
ठीक है अब्दुल सत्तार। नीतीश का भी जरा हम रुख कर लेते हैं, लखनऊ से नीतीश के पास भी चलते हैं। नीतीश, राजधानी की क्या स्थिति है, क्योंकि जगह जगह से हम देख रहे हैं लोग अलाव का सहारा ले रहे हैं। और सीएम योगी आदित्यनाथ की बात की जाए तो खुद सीएम योगी आदित्यनाथ ने डीएम्स को भी तलब कर लिया था कुछ जगह के, जब वहां पर अलाव की व्यवस्था, कंबल नहीं बांटे गए थे। किस तरीके से राजधानी में तस्वीर दिख रही है ठंड की और व्यवस्थाओं की?
पहले तस्वीर दिखा देता हूं। इस वक्त मैं लखनऊ और अयोध्या के बीच जाने वाला जो हाईवे है वहां पर मौजूद हूं और आपको चारों तरफ ये कोहरे की चादर दिखाई देगी। आलम यह है कि गाड़ियां जो है वो हेडलाइट के सहारे पर है और लोग खुद को ठंड से बचाने के लिए गर्म कपड़ों का सहारा ले रहे हैं। आप देखिए सामने से जो भी बाइक गुजर रही है सभी पूरी तरह से हेडलाइट के सहारे पर आगे बढ़ रही हैं, यानी दृश्यता कम है। अगर बात करें तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं वो शून्य के बराबर है। अब इंतजामों पर आते हैं तो इंतजाम पूरे लखनऊ शहर में विशेष किए गए हैं। चौराहों पर अलाव की व्यवस्था की गई है। इसके साथ ही जो रैन बसेरे हैं उनमें पर्याप्त इंतजामों की व्यवस्था की गई है। साफ तौर पर सीएम का निर्देश है कि कोई भी कमी, कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आप देखिए सामने ये स्कूली बच्चे भी आ रहे हैं और ये भी ठंड से बचने के लिए गर्म कपड़ों के सहारे पर हैं। जो लोग हैं उनसे हम जान लेते हैं कि जो ठंड की स्थिति क्या है। ठंड कैसी है?
ठंड बहुत तेज बढ़ रही है सुबह सुबह।
लग रही है ठंड,
हाँ, ठंड लग रही है, कोहरा भी पड़ रहा है।
दिखाई दे रहा है आगे बढ़ने के?
आगे बढ़ने में कहीं कहीं दिखाई दे रहा है, कहीं कहीं कम दिखाई पड़ रहा है।
आप देखिए जो लोग गाड़ियों के सहारे पर हैं वो तो परेशान हैं, लेकिन जो हाईवे के किनारे साइकिल से जाने वाले लोग हैं वो भी इस ठंड को महसूस कर रहे हैं, पूरी तरह से गर्म कपड़ों में लिपटे हुए। ठंड का हाल क्या है,
बहुत ठंड पड़ रही इस समय, बहुत राहत कैसे गर्मी समय कौरा वौरा जला के मतलब आग वाग ताप के वही तरह से मतलब ठंड।
राहत कैसे पा रहे हैं? तो लोग जो अलाव हैं उनको जला रहे हैं और उससे राहत पाने का प्रयास कर रहे हैं शिल्पा, लेकिन ठंड राहत दे नहीं रही है। मौसम विभाग का अनुमान है कि अभी ये ठंड और भी कपाने।
बिल्कुल स्थिति दिख रही है किस तरीके से नीतीश, लोग जो है ठंड से ठिठुर रहे हैं, लेकिन घरों से बाहर निकलना भी बेहद जरूरी है। व्यवस्थाएं बेहतर होंगी सरकार की तरफ से तो ये और माकूल होगा। बहुत शुक्रिया आप सभी का तमाम जानकारी देने के लिए। और अब बढ़ते हैं आगे। UP में कोहरे का कहर देखने को मिल रहा है। बात सोमवार की करें तो घने कोहरे की वजह से कई जिलों में हादसे हुए।
सर्दी के मौसम में कोहरे का कहर देखने को मिल रहा है। घने कोहरे की वजह से सड़क हादसे भी सामने आ रहे हैं। हापुड़ में कोहरे का कहर देखने को मिला। यहां नेशनल हाईवे 9 पर करीब करीब 15 गाड़ियां आपस में टकरा गईं। इसमें कई लोग घायल हो गए। इस हादसे की वजह से सड़क पर लंबा जाम लग गया। सड़क पर गाड़ियों की लंबी कतारें देखी गई। उधर आगरा में भी कोहरे की वजह से सड़क पर गाड़ियां चलाना मुसीबत से कम नहीं है। यहां कोहरे की वजह से कई गाड़ियां टकरा गईं। हादसे में लगभग 5 लोग घायल भी हुए। घटना नेशनल हाईवे के एतमादपुर थाना इलाके की है। घायलों को इलाज के लिए हॉस्पिटलाइज कराया गया। बुलंदशहर में अधिशासी अधिकारी की कार अनियंत्रित होकर पलट गई। हादसे में ईओ।